इस वीडियो में हम डिस्क्स करने वाले हैं इंडोस्पर्मिक और नॉन इंडोस्पर्मिक सीड के बारे में इंडोस्पर्मिक सीड क्या होता है और इसके डिफ्रेंस के बारे में अब Indospermic seed को Albuminus seed भी कहते हैं और Non Indospermic seed को X Albuminus या Non Albuminus seed भी कहते हैं Indospermic seed क्या होगे? The type of seed in which food is stored in Indosperm वैसा seed जिसमें कि food जो stored होगा वो Indosperm में होगा उसको क्या कहेंगे? Indospermic seed या Albuminus seed Non Indospermic seed किसको कहेंगे? The type of seed do not have Indosperm at maturity मिस क्या हो गया? कि Indosperm पूरा का पूरा इसमें एब्सोर्ब हो जाएगा, मिस कि इटिलाइड हो जाएगा तो उसको क्या कहेंगे? Non Indospermic seed या X Albuminus या Non Albuminus seed Now next is Indospermic seed in which Indosperm are located outside the Cotyledon and utilize at the time of germination Indospermic seed में क्या होता है? कि Cotyledon के outside में Indosperm present होता है और utilize हो जाता है कब? At the time of germination Indosperm कब utilize होता है? Germination के time में किसमे? Indospermic में Non Indospermic में क्या हो गया? Indosperm are absorbed by embryo ये embryo में ही absorbed हो जाता है during its development ये हो जाता है कब? embryo development में और ये कब होता है? जब ये germination होता है तब ये Indospermic Asperm absorb हो जाता है और इसमें क्या हो गया? कि जब embryo development होगा तब Indosperm पूरा कब पूरा absorb हो जाता है इसलिए लाश्ट तब Indosperm इसमें प्रजेंट नहीं होता है and they absorb food and they absorb food stored in जो food इसे absorb हो गया Indosperm से वो कहां store हो जाता है Cautylidion में Okay Now come to Cautylidion are thin and membranous Indospermic में क्या होता है जब इसमें Indosperm पर जेंट ही है तो Cautylidion का क्या काम तो इसमें क्या होता है कि इसमें Cautylidion जो है वो thin and membranous होता है इसमें क्या होता है Cautylidion become thick and fleshy क्यों क्योंकि यह Indosperm जब embryo का development हो रहा था तो Indosperm का पूरा का पूरा फूर्ट जो है ब्सक्राव कर ले रहा था और वो कहां store हो जा रहा था Cautylidion में तो Cautylidion क्या हो जागा मोटा ताजा हो जाएगा खाने के बाद ओके आप कह रहे हैं कि Indosperm most of monocoat seed आता है जैसे wheat, rice, maize and coconut Monocoat seed किसमें आता है Indosperm, seed, almond nuts, seeds में तो उसमें क्या क्या आ गया wheat, rice, maize and coconut पिछले वाले वीडियो में हमने डिस्कुस किया है यह इस्टिस के बारे मोनो कोट में डिस्कुस किया है तो आप प्लीज वीडियो को जरूर जाकर देखना वह और अच्छे से समझ में आएगा इसमें आ गया Monocoat में wheat, rice, maize and coconut इसमें आ गया most of डैकोट seed में पी, ग्राम, बीड ओके और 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 किड्स तो क्या है Monocoat seed है बट यह नौन इंडोस्पर्मिक होता है मतलब मोस्ट अप यह से लिए यहां क्या करें most of Monocoat seed not all Monocoat seed और किड्स जो है Monocoat seed यह नौन इंडोस्पर्मिक होता है और कैस्टर जो है डैकोट seed है बट इंडोस्पर्मिक होता है ओके अब इसमें हो गया कि इंडोस्पर्म के बाहर यह हो गया इसकी कवरणिंग यह रहता है इसमें क्या हो गिया है इंड raising किसको स्रओंड के हुए रहता है इंडो किसको कहते हैं जिर्टकोन नाइस को कहते हैं या नॉनिनल dire p tolerate अच्व condemnAT इंडोस्पर्म में और नन इंडोस्पर्म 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 इंडो hope you like this video then please like share and subscribe thank you